हिमाचल प्रदेश के जंता अज अपनी सरकार चुनने के लिए मतदान करेगी यहां 68 विधान सबास सीटों पर थोड़ी देर में वोटिंग शुरू हो जाएगी 68 विधान सबास सीटों के लिए कुल 412 प्रत्याशिस बार चुनावी मैदान में है और वोटिंग शाम 5 बजे तक चलेगी वहीं वोटों की गिंती की बात की जाये तो 8 दिसंबर को वोटिंग की जो गिंती होगी वहोगी फिलहाल बीजेपी सत्ता में थी इस बार आप और कॉंग्वेस दोनों सरकार बनाने का दावा भी कर रहे हैं प्रदेश में कुल 55,92,828 मत दाता है इनमें से 28,94,945 पुरुष और 27,37,845 महिला मत दाता है इसके लावा कुल 38 थर्ड जेंडर भी वोट डालेंगे बता दे कि हिमाचल प्रदेश विधान सबा सरकार बनाने के लिए किसी भी दल या गड़ बंदन को 35 सीटों की जरूरत होती है साल 2017 में हुए विधान सबा चुनावों में भारती जंता पार्टी ने 44 सीटों पर जीत हासिल कर सरकार बनाई थी और कॉंग्रेस के खाते में 2017 में 21 सीटे, सीपियम को एक सीट और अन्य को दो सीटे मिली थी तो आज का दिन बेहत एहम है यह माचल प्रदेश के विधान सबा चुनावों को लेकर जो तस्वीरे सामने आएंगे आपसे हम साज़ा करते रहेंगे फिलहाल आठ बजे से वोटिंग शुरू हो जाएगी 68 विधान सबा सीटों के लिए शनिवार यानि कि आज मतदान किया जाएगा प्रदेश भर में 7881 मतदान केंदर भी बनाए गहें और आठ बजे से शाम पांच बजे तक वोट डाल जाएगे